ओम श्री मन महागणाधिपते नमः। ओम श्री मन महागणाधिपते नमः। जय माता दी, जय माँ कामाख्या। दुर्गति नाशिनी दुर्गा जय जय काल विनाशिनी काली जय जय उमा रमा ब्रह्माणी जय जय सीता राधा रुक्मणी जय जय। देव राधा ट्रस्ट सत्यवाणी चैनल। मंदिर में बहुत से घरों में हम देखते हैं मंदिर रहता है और उस मंदिर में बहुत सारी चीजें रहती है जो नकारात्मक ऊर्जा उत्पन्न करने का काम करती है। मंदिर हमेशा स्वच्छ होना चाहिए, सुंदर होना चाहिए, साफ सुथरा होना चाहिए, गंदगी नहीं होनी चाहिए। घर का मंदिर की बात आज हम कर रहे हैं आपसे। घर के मंदिर में शास्त्र के अनुसार पंचदेव की पूजा करना चाहिए बस। यदि मनुष्य को सुखी रहना है, स्वस्थ रहना है, प्रसन्न रहना है, आनंद में रहना है, सुख से रहना है, शांति से रहना है, तो केवल पंचदेव की पूजा करना चाहिए। और पंचदेव में भी सब एक एक मूर्ति ही घर में रखे और मूर्ति पूजा ही करें, तस्वीरों की पूजा नहीं करनी चाहिए। मानो तो ठीक, न मानो तो ठीक, आपके ऊपर निर्भर है। मेरा धर्म था आपको ज्ञान देना, ताकि घर में कष्ट की प्राप्ति न हो। एक घर के अंदर एक जगह ईशान कोण में ही मंदिर होना चाहिए। हर कहीं मंदिर नहीं रखा जाता है। बहुत से लोग किचन के अंदर मंदिर रख देते तो वो भी दोष लगता है। बेडरूम में मंदिर बना लेते हैं तो भी दोष लगता है। मंदिर ऐसी जगह होना चाहिए कि अपने घर में जो स्त्री, बहन, बेटी, पत्नी, बहू, माँ इत्यादि रहती है, ये मासिक धर्म से होती है, अशुद्ध अवस्था में होती है, एमसी पीरियड से होती है, रजस्वला से होती है, तो इनकी अशुद्ध अवस्था में इनकी छाया भगवान के ऊपर नहीं पड़नी चाहिए, मंदिर के ऊपर नहीं पड़नी चाहिए। इसलिए ईशान कोण में मंदिर रखा जाता है। ईशान कोण में ही पूजा होती है। पूरब में प्रार्थना करने वाला का मुंह पूरब मुखी होना चाहिए, ईश्वर का मुख पश्चिम दिशा की ओर होना चाहिए। और जो पंचदेव है उनके अलावा छठे देव की मूर्ति पूजा रूम में नहीं होनी चाहिए।
जगह जगह हम देखते हैं, बहुत सी जगह घरों में की शोरूम रखे रहते हैं और शो पीस के अंदर भगवान जी रख देते हैं। कहीं पे गणेश जी नाचते हुए उनके पास गिफ्ट में आ जाते हैं तो वो रख देते हैं, नटराज जी रख देते हैं नाचते हुए, या फिर और भोलेनाथ आगे ध्यान अवस्था वाले तो वो रख दिए। तो ऐसे भगवान की मूर्तियों को एक तो गिफ्ट में देना ही नहीं चाहिए, और यदि देता है कोई व्यक्ति तो, तो उसको दोष लगता है, क्योंकि जिस घर में वो मूर्ति जा रही है वो केवल पत्थर की मूर्ति रहती, पर उससे भी एनर्जी निकलती है। जो एनर्जी चेक करने वाले होते हैं, आप उनसे बात करेंगे तो वो अवश्य बताएंगे कि हाँ साहब, इस मूर्ति में एनर्जी है या नहीं है। तो कई बार ऐसी जो मूर्तियां शो पीस के रूप में किसी शो केस में रखी रहती है, उससे भी नकारात्मक ऊर्जा निकलने लग जाती, क्योंकि उसमें नकारात्मक शक्ति और तृप्त आत्मा बैठ जाती है और वो आपके घर में क्लेश कराने का काम करती है, अशांति कराने का काम करती है, दुख देने का काम करती है, किसी को परछाई के रूप में दिखने का काम करती है। इसीलिए कहते हैं कि शो पीस में, शोकेस में शो पीस की मूर्तियां नहीं रखनी चाहिए। दुर्गति नाशिनी दुर्गा जय जय, काल विनाशिनी काली जय जय, उमा रमा ब्रह्मानी जय जय, सीता राधा रुक्मणी जय जय। और सभी मूर्तियां एक एक ही होनी चाहिए, दो दो मूर्ति नहीं होनी चाहिए, तीन तीन मूर्तियां नहीं होनी चाहिए। सिर्फ एक गणेश जी आप रख लें, एक ही शिव लिंग रखना चाहिए, एक ही ठाकुर जी लड्डू गोपाल होना चाहिए, एक ही दुर्गा माता जी की पूजा करना चाहिए और सूर्य नारायण भगवान की पूजा करना चाहिए। बस ये पंचदेव है जिनकी पूजा करने का विधान शास्त्र में बताया गया है। मानो या न मानो, ये सत्य है। यदि आपके घर में बहुत सारी तस्वीरें रखी हुई हो, बहुत सारी मूर्तियां रखी हुई हो, तो मैं आपसे विनम्र प्रार्थना करता हूं कि इन सबको विसर्जन कर दीजिए। विधि विधान से पूजन अर्चन करने के बाद में विसर्जन कर दीजिए। या जिसके घर में पंचदेव नहीं हो और वो पूजा करने के लायक हो, उचित व्यक्ति हो, उसको आप दे सकते हो। परंतु एक से ज्यादा मूर्तियां घर में नहीं रखनी चाहिए, न तो शो केस में और न ही पूजा के स्थल पर।
सभी मूर्तियाँ एक एक ही होनी चाहिए, सभी मूर्ति ठोस होनी चाहिए, पोली मूर्तियों की पूजा नहीं करते हैं और मिट्टी से बनी हुई मूर्ति की पूजा भी नहीं करनी चाहिए लंबे समय तक। मिट्टी से बनी हुई मूर्ति की पूजा करके तुरंत उनको विसर्जन कर देना चाहिए, यानी अपने यहाँ पे एक धातु, त्रिधातु, पंच धातु और अष्ट धातु की मूर्ति की पूजा करने का विधान है और मूर्तियाँ भी सब नौ इंच से छोटी होनी चाहिए। रोजाना उन मूर्तियों के सामने दीपक लगाना चाहिए, घी का दीपक लगाना चाहिए। घी नहीं हो तो तिल के तेल का दीपक लगाए, तिल का तेल भी नहीं हो तो सरसों के तेल का दीपक लगाना चाहिए, परंतु सुबह शाम दीपक अवश्य लगना चाहिए। रोजाना धूप दीप अवश्य करना चाहिए, धूना भी अवश्य देना चाहिए, कपूर रोजाना घर के अंदर जलाना चाहिए। और जैसा मैंने कहा है, गणेश जी की, दुर्गा जी की, शिव जी की, लड्डू गोपाल जी की और सूर्यनारायण भगवान की, इन पंचदेव की ही पूजा करना चाहिए। अन्य देवी देवता की पूजा मंदिर में जाकर के ही करना चाहिए, मंदिर में ही जप तप करना चाहिए, क्योंकि बाकी सब जो है उग्र देवता होते हैं और घर के अंदर हमें सुख समृद्धि शांति चाहिए होती है, इसलिए हमें शांत प्रकृति के देवी देवता की पूजा करना चाहिए। अगर मानते हो तो आप सुखी रहोगे, नहीं मानते हो आप कहोगे नहीं साहब मेरे तो इष्ट देवता हनुमान जी, मैं उनकी मूर्ति रखूँगा, तो आप रखो, फिर आप कष्ट भोगने के लिए भी तैयार रहिए। बहुत से लोग कहते हैं मेरे से कि साहब मैंने तो दिल के अंदर खून खून में मेरे काली माँ बसी हुई है, तो मैं घर में काली माँ की पूजा नहीं करूँ क्या? करूँगा। तो करोगे तो भैया कष्ट भुगतो। हमें क्या करना, हमारा धर्म है, हमारा धर्म है ज्ञान देना, हम आपको ज्ञान दे रहे हैं। अब आप कहेंगे कि साहब हम तो कष्ट भी सहन कर लेंगे, तो सहन करिए और पूजा करते रहिए। इसी प्रकार से भैरव जी महाराज है, काले देवता है, उग्र देवता है, शराब का सेवन करते हैं, शराब का भोग लगता है, तो ये सब उग्रवादी चीजें होती है। घर के अंदर उग्रवादी चीजों का प्रयोग नहीं करना चाहिए, इसलिए इनकी पूजन अर्चन करें। आपने इष्ट बना लिया है, बहुत अच्छी बात है, आपने गुरु बना लिया है उनको, वो भी अच्छी बात है, परंतु उनकी पूजन अर्चन आप मंदिर में करें जहां पर उनकी प्राण प्रतिष्ठा की गई है और विधि विधान से रोजाना पूजन अर्चन होता है। वहाँ जाकर के आप जप करें, तप करें, हवन करें, कोई प्रतिबंध नहीं है। पर घर में केवल गणेश जी, दुर्गा जी, शिव जी, लड्डू गोपाल और सूर्यनारायण भगवान की पूजा करना चाहिए। इवन घर के अंदर बड़े राधा कृष्ण की मूर्ति की भी पूजा नहीं करनी चाहिए।
अलग से मंदिर होना चाहिए, जिस जगह आप पूजन अर्चन करें अलग से मंदिर जैसी स्टाइल डिजाइन का मंदिर बनाना चाहिए, चाहे वो संगमरमर का बना लें, चाहे वो ईंटों से बना लें, या फिर चाहे लकड़ी का बनाया जाए। और पितरों की तस्वीरों को घर में कहीं पर कभी भी नहीं टांगना चाहिए। इसके ऊपर पहले भी मैं बता चुका हूं आपको कि पितरों की तस्वीरें को टांगने का मतलब है हम पितरों को बारंबार याद करते हैं, और यदि हम पितरों को यानी प्रेत आत्मा को याद करोगे तो वो आपके घर में ही रहेगी और घर में इस वजह से क्लेश की उत्पत्ति होती है। इसलिए पितरों की तस्वीरों को नहीं टांगना चाहिए। चाहे स्त्री विधवा हो गई हो तो वह अपने पति की तस्वीर को टांग लेती है। कभी कभी जवान बेटे की मौत हो जाती है तो माँ बेटे भी पति पत्नी मिलकर के अपने बेटे के लिए रोते रहते हैं कि मेरा जवान बेटा मर गया। ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। जो मर गया है उसकी तस्वीर कभी भी दीवार पे टांग करके उसको बारंबार याद नहीं करना चाहिए। और घर के मंदिर में तो बिल्कुल भी पितरों की तस्वीर नहीं लगाना चाहिए। और शालीग्राम जी जो होते हैं उनको हमेशा घर के बाहर तुलसी के कुंडे में नीचे रखे रहना चाहिए। शालीग्राम जी को भी पूजा स्थल पे नहीं लाना चाहिए, क्योंकि वो भी काले देवता हैं और उनकी कहानी आपको सबको मालूम है ही, मुझे बताने की जरूरत नहीं होना चाहिए। इस प्रकार से घर के मंदिर में केवल पंचदेव की पूजा करें, दीपक लगाएं, साफ रखें, स्वच्छ रखें, शुद्धता रखें। तस्वीरों की पूजा बिल्कुल भी नहीं करें। एक से अधिक मूर्तियां आपके घर में नहीं होनी चाहिए। यदि हो तो किसी को दे दीजिए, गिफ्ट दे दीजिए, नदी तालाब में विसर्जन कर दीजिए, किसी मंदिर में रख दीजिए या पीपल के वृक्ष के नीचे रख दीजिए। जिसको ले जाना होगा वह ले जाएगा। जय माता दी, जय माँ का माँ। क्या? क्योंकि आप थोड़ा सा उन मूर्तियों से प्रेम करने लगते हैं, मोहब्बत करने लगते हैं, आपका मोह हो जाता है, वह मोह ही आपको खा जाता है। इसलिए मोह बिल्कुल मत करिए। मूर्तियों को जो नौ इंच से बड़ी हो उनको पीपल के वृक्ष के नीचे या किसी मंदिर में जाकर के पंडित जी को दे दीजिए, ताकि वहां पर उनका पूजन अर्चन होता रहेगा। एक से अधिक मूर्तियां हो, तस्वीरें हो तो उन्हें जरूर विसर्जन कर दीजिए। मानो या न मानो यह पूर्णतः सत्य है। नहीं मानोगे तो कष्ट भोगना पड़ेगा। फिर आप कहोगे भगवान से कि मैंने तो कोई पाप कर्म नहीं किया, भगवान हमें कष्ट क्यों दे रहा है? अक्सर ये प्रश्न मेरे से किया जाता है कि गुरुजी हमने जीते जी तो कभी किसी की किसी को कष्ट नहीं दिया, हमेशा मदद करने की कोशिश करी है और मदद ही की, फिर भी भगवान ने आज हमें ये दिन दिखा दिए। अरे भगवान के ऊपर उंगली क्यों उठाते हो? अपने गिरेबान में झांक करके देखो कि आप क्या गलती कर रहे हो, आप क्या कितना शास्त्र के विरुद्ध काम कर रहे हो।
कितना आप अपने पुराणों के विरुद्ध काम कर रहे हो, कितनी आपने परंपराएँ तोड़ दी, कितनी मान्यताएँ तोड़ दी, कितनी प्रथाएँ तोड़ दी, तो कुल देवी देवता पितृ देवता नाराज़ होते हैं, इसलिए कष्ट की प्राप्ति होती है। इसलिए हमारी जो परंपराएँ हैं, मान्यताएँ हैं, रीति रिवाज हैं, उनको बिल्कुल भी नहीं तोड़ना है। जय माता दी।